Hello friends, welcome, myself Gaurav Rajwade and मैं आपका स्वागत करता हूँ हमारे क्लासेस में, that is 21 bit education private limited में। फर्स्ट चैप्टर का नाम है Rotational Dynamics, हम उसे Rotational Motion बोल रहे हैं। बट ये देखो, ये चैप्टर है ना, कॉन्सेप्चुअली भी इंपॉर्टेंट है, वेटेज वाइज भी इंपॉर्टेंट है, इसमें केसेस बहुत सारे हैं, तो इसको समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। क्यों? देखो, ये चैप्टर हम डेली लाइफ के साथ कोरिलेट कर सकते हैं, तो ये वैसे सिंपल भी है, बट किसको? जिसको कोरिलेट करना आता है उसको। तो ये मेरा, मेरा काम है कि मेरे हर एक बच्चे को उस कॉन्सेप्ट के साथ, उस कॉन्सेप्ट के साथ अपने डेली लाइफ को कोरिलेट करना, दैट, दैट्स इट। देखो, ये बहुत सिंपल टास्क है मेरे लिए, बट आपका सपोर्ट होगा तो आपको क्या करना है, थोड़ा सा कॉन्सेंट्रेट करना है। देखो, गिन के 15 टू 20 मिनट्स का ये लेक्चर होता है, तो वहाँ पे आप यहाँ वहाँ मत जाना। देखो, वहाँ पूरा कॉन्सेंट्रेट करके हम स्टार्ट करते हैं। Rotational Motion को डायरेक्टली नहीं सीखना है, तो हमें सीखना कैसे? पहले Linear Motion तो हमें आता है, इलेवेंथ स्टैंडर्ड में हो चुका है, तो हमें क्या करना है, उसके साथ थोड़ा सा कंपैरिजन कर लेते हैं। क्यों करेंगे कंपैरिजन, ये भी समझ लो, क्योंकि Linear Motion अपने को दिखना बहुत सिंपल हो जाएगा, बट Rotational Motion दिखना सिंपल है, बट उसके पैरामीटर्स हमें दिखना थोड़ा सा डिफिकल्ट है, तो वो हम पहले समझ लेते हैं। देखो, Linear Motion और रोटेशनल, इनको थोड़ा सा कंपैरिजन कर लेते हैं। अभी देखो, हाँ, सर्क्यूलर थोड़ा बहुत आता है तो रोटेशनल समझ में आ जाएगा। क्यों, क्यों, क्यों? अभी देखो, हम फैन की तरफ देखेंगे और मैं आपको पूछा होल बॉडी फैन को पूरा देखेंगे एंड वो रोटेट करता है, तो मैंने क्या वर्ड यूज किया, फैन रोटेट कर रहा है। बट फैन के ब्लेड के टिप पे एक मैंने मार्क बना दिया, व्हाइट डॉट, और सिर्फ उसी को कॉन्सेंट्रेट करने बोला, तो आपको क्या दिखेगा, that dot is in circular motion. तो आपने तभी रोटेट नहीं बोला, क्या बोला, सर्क्यूलर मोशन, ये वर्ड यूज किया ना, तो डॉट होगा, मतलब एक छोटू सा पार्टिकल होगा, उसके ऊपर कॉन्सेंट्रेट करेंगे तो वो मोशन क्या हो जाएगी, सर्क्यूलर। एंड होल बॉडी को हम कॉन्सेंट्रेट करेंगे तो उसे क्या बोलेंगे, Rotational Motion. तो ये बेसिक डिफरेंस पहले समझ में आया। देखो, कितने सारे बच्चों को सर्क्यूलर एंड रोटेशनल का मीनिंग ही नहीं समझता। अब कैसे देखो, एक रिजिड बॉडी होगा, वो अगर रोटेट कर रहा है मतलब क्या, there are a number of particles जो सर्क्यूलर मोशन में घूम रहे हैं, एंड होल बॉडी को कॉन्सेंट्रेट करेंगे तो हमें क्या लगेगा, It is in rotational motion. Is that clear to you? तो हम छोटू सा कंपैरिजन पहले कर लेते हैं, ये कॉन्सेप्ट को अगर समझा है तो। Linear Motion में डिस्प्लेसमेंट क्या होता है? एस। तो यहां पे लीनियर डिस्प्लेसमेंट होगा, तो रोटेशनल में कौन सा डिस्प्लेसमेंट होगा? हाँ करेक्ट है, that is what a theta मतलब क्या? Angular displacement. Circular motion में ये कॉन्सेप्ट हो चुका है। तो हमें एक डेटा समझ में आ गया, एक पैरामीटर समझ में आ गया। दूसरा क्या है? वेलोसिटी, लीनियर वेलोसिटी इसे बोलते हैं, तो इसे क्या बोलेंगे? Angular velocity represented by omega. Third parameter क्या होगा? देखो यार, डिस्प्लेसमेंट हो गया, वेलोसिटी हो गया, तो तीसरा क्या आता है? एक्सीलरेशन। तो यहां पे क्या होगा? Angular acceleration. तो ये तीनों पैरामीटर्स हमने सर्कुलर मोशन में ऑलरेडी देखे हुए हैं, कुछ नई बात नहीं है इसमें, बट अलग क्या है? तो अभी प्यार से देखो मैं क्या लिख रहा हूं। मास है, मास रिप्रेजेंट बाय। अब ना Linear Motion को देखो, आप प्यार से देखो, ये पेन है, यहां पे इनिशियल स्टेट ये है और इसकी फाइनल स्टेट में ऊपर लेके जा रहा हूं, तो बहुत इजी मैनर में मैंने इसको यहां से यहां लेके आया, मतलब क्या स्टेट को चेंज किया। क्यों? क्योंकि इसका मास बहुत कम है, तो मैंने इजीली इसको स्टेट, इसका स्टेट मैंने इजीली चेंज कर दिया। देखो, हाँ देखो, अब यही इमेजिन करो कि 20 केजी का ये पेन है, तो मैं इतने इजीली ऊपर लेके जाऊंगा क्या? नहीं, मेरा क्या, कैसा हालत होगा देखो। क्यों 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 ऐसा क्यों? बिकॉज मास बढ़ गया, ड्रास्टिकली बढ़ गया, तो इसका स्टेट इनिशियल स्टेट था और फाइनल स्टेट में जाने को अपोज करने लगा। कौन अपोज करने लगा? ये मास। तो ये 20 केजी होने के बाद क्या करने लगा? अपोज करने लगा। मतलब क्या, मास जितना बड़ा उतना स्टेट को चेंज करने के लिए क्या होगा? अपोजिशन ज्यादा। That is what resistance we can say. तो स्टेट को चेंज करने से जो अपोज करता है उसको हम क्या बोलते हैं? इनर्शिया। तो Linear Motion का इनर्शिया कौन है बच्चा? मास। देखो मास की तरफ देखने का एक नया एंगल हो गया, हमने कभी समझा ही नहीं होगा इनर्शिया मास भी हो सकता है। हाँ हो सकता है बाबा, कैसे मैंने प्रूव किया ना, इनर्शिया का डेफिनेशन ही क्या है? अपोज करता है स्टेट को चेंज करने से। तो Linear Motion में कौन कौन अपोज कर रहा है? Mass. So mass is a inertia of linear motion. तो वैसे ही जैसे Linear Motion में अपोज करने वाला एक पैरामीटर है, दैट इज व्हाट मास, वैसे ही Rotational Motion में भी तो कोई तो अपोज करेगा, उस पैरामीटर को बोलते हैं मोमेंट ऑफ इनर्शिया। देखो नया टर्म है, इस पूरे चैप्टर में बहुत यूजफुल है, मोमेंट ऑफ inertia represent by capital I. देखो बहुत ही इंपॉर्टेंट टर्म है, इस पूरे चैप्टर में हमें आई के साथ खेलना है। अगर ये समझ में नहीं आया तो बहुत डिफिकल्ट है इमेजिन करना। देखो हाँ, फिर से एक बार, मोमेंट ऑफ इनर्शिया को ऐसे बताना ना बहुत मुश्किल है। तो मैंने क्या किया, Linear Motion में इनर्शिया क्या होता है वो आपको पहले एक्सप्लेन किया। तो मैंने बताया कि मास कैसे एक्ट कर रहा है इनर्शिया इन Linear Motion. अब मैं क्या बोल रहा हूं, सिमिलर फैशन Rotational Motion में भी तो कोई तो अपोज करेगा, दैट अपोजिशन, वो parameter is moment of inertia. Is that fine to you? देखो हम नेक्स्ट लेक्चर में डेफिनेटली मोमेंट ऑफ इनर्शिया के बारे में डिटेल में बातें करेंगे, वो क्या होता है, किसके ऊपर डिपेंड होता है, अलग-अलग शेप्स का कैसे मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालना है and all those thing. But फिलहाल बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर हो चुका है, that is what most important है। देखो हम चैप्टर बहुत आगे लेके जाएँगे एंड आपको बेसिक बेसिक चीजों में ही अगर दिक्कत होती रहेगी तो it's bit difficult to understand. Whole chapter concept JEE के पॉइंट ऑफ व्यू से भी समझना बहुत मुश्किल हो जाएगा। Is that clear to you? तो मैंने क्या बोला कि एस यहां पे क्या होगा, theta, velocity angular velocity, acceleration angular acceleration, जहां जहां मास दिखेगा वहां वहां मोमेंट ऑफ इनर्शिया। बहुत सिंपल। अब कुछ फॉर्मूलाज देखो यार। फोर्स, फोर्स का फॉर्मूला क्या होता है, M A. Is that clear to you? Force का फॉर्मूला क्या होता है, एम ए। तो फोर्स को हम थोड़ा फिर से कुछ अलग तरीके से देखते हैं। देखो हाँ, प्यार से देखो, Linear Motion है, ये ऑब्जेक्ट है, दिखाई दे रहा है। ऑब्जेक्ट को मैंने कुछ एक्सटर्नल फोर्स दिया तो ये मूव होने लगा। Is that clear to you? तो मैं ऐसा बोलूं कि ये एक्सटर्नल फोर्स अगर अनबैलेंस होगा तो ही मूवमेंट मिलेगा। That is what force is a cause of Linear Motion. मतलब क्या, Linear Motion का कारण कौन है? Force. External unbalance force is a cause of Linear Motion. मतलब Linear Motion कब मिलेगा? जब एक्सटर्नल अनबैलेंस फोर्स होगा तब। तो Linear Motion का कारण कौन है? कारण मतलब कॉज कौन है? एक्सटर्नल अनबैलेंस फोर्स। तो मैंने बोला कि फोर्स इज इक्वल टू क्या है? एम ए। ये सबको पता है, F is equal to M A, F is equal to M A, Newton का सेकेंड लॉ सबको पता है। बट सिमिलर फैशन जो Linear Motion में हो रहा है वही Rotational Motion में भी होगा। तो Rotational Motion का भी तो कोई तो कॉज होगा, कारण होगा। वो कारण क्या है? उसे बोलते हैं टॉर्क। क्या बोलते हैं बच्चा?
टॉर्क, और उसको रिप्रेजेंट करते हैं टाउ से। अब प्यार से देखो, हमें कुछ पता नहीं, सिर्फ कंपैरिजन करना है। मैंने आपको क्या सिखाया, एम को रिप्लेस किससे करेंगे, आई से। तो मैं F is equal to M A बोलूंगा, तो F की जगह पे क्या लिखा, torque, that is what tau. M को क्या लिखूंगा, आई। एक्सीलरेशन को क्या लिखूंगा, एंगुलर एक्सीलरेशन। हमें फॉर्मूला पता चल गया। Rotational Motion हमने स्टार्ट भी नहीं किया है, बट उसका एक प्रूफ है, tau is equal to I into alpha. तो हमें प्रूफ नहीं समझा है, बट रिजल्ट तो समझ में आ गया। अरे यार, चैप्टर को स्टार्ट करने से पहले कुछ कुछ समझ में आ गया हमें। वैसे ही और दो रिजल्ट है बस, तो कंपैरिजन खत्म हो जाएगा। देखो, हाँ देखो, प्यार से देखो, कॉज समझ में आ गया। अब एक होता है Linear मोमेंटम। क्या होता है बेटा? Linear मोमेंटम किससे दिखाते हैं? P से। P is equal to M into V. तो Linear मोमेंटम क्या है? मास इनटू Linear वेलोसिटी। अब मैंने क्या बोला, जैसे Linear Motion में ये पैरामीटर है वैसे ही Rotational Motion में होना चाहिए। अरे होना मांगता है रे, तो P का क्या आएगा? Linear motion get converted into linear momentum, get converted into angular momentum. तो एंगुलर मोमेंटम को हम कैसे दिखाते हैं? कैपिटल एल से। Capital L is what? Angular momentum. तो एल रिप्रेजेंट बाय किससे? ये किसको रिप्रेजेंट करता है? एंगुलर मोमेंटम को। मतलब यहां पे Linear मोमेंटम है तो यहां पे क्या होगा? एंगुलर मोमेंटम। तो इसका भी फॉर्मूला हमें समझना कुछ नहीं है। P represent by capital L. M को मैंने क्या बोला था? M को मैंने क्या बोला था? I। और V को मैंने क्या बोला था? ओमेगा। तो मुझे ये फॉर्मूला भी पता चल गया, L is equal to I omega. देखो फिर से मुझे कॉन्सेप्ट, अभी ये चैप्टर स्टार्ट भी नहीं हुआ है, बट मुझे दो रिजल्ट समझ में आ गए जस्ट बाय कंपैरिजन। कुछ नहीं, एनालॉजी बोलते हैं इसे, एनालॉजी। ये ऐसा रिप्रेजेंट होगा, वे, वो वैसा रिप्रेजेंट होगा। एनालॉजी लीनियर का रोटेशनल के साथ। लास्ट का एक सिंपल है, बहुत ही सिंपल है। देखो काइनेटिक एनर्जी, मेरे ख्याल से मेरे हर एक बच्चे को ये फॉर्मूला आता ही होगा, हाफ एम वी स्क्वायर। अब यहां पे भी काइनेटिक एनर्जी होगी तो वो क्या होगी? अरे वो क्या होगी? हाफ तो हाफ ही रहेगा। एम को रिप्रेजेंट करेंगे किससे? कैपिटल I से। वी को रिप्रेजेंट करेंगे ओमेगा से, तो ओमेगा स्क्वायर।
तो काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला क्या आ गया? हाफ आई ओमेगा स्क्वायर। देखो ये तीन फॉर्मूले हैं, इसके प्रूफ आते हैं। इनमें से एक प्रूफ लास्ट फाइव इयर्स में अल्टरनेट ईयर आया हुआ है कंपलसरी। तो अपने को समझ में आ रहा है कितना इंपॉर्टेंट चीज है ये। पहले रिजल्ट समझ लेते हैं, इसका प्रूफ एकदम सिंपल है, एक लेक्चर में तीनों प्रूफ हो जाएँगे। Is that clear to you? But अभी देखो हमने क्या डिस्कस किया अभी तक, एनालॉजी डिस्कस किया। बेसिक एनालॉजी का पार्ट एकदम क्लियर है, मेरे हर एक बच्चे का क्लियर है। देखो हाँ, अगर नहीं क्लियर है तो यहाँ पे वीडियो को पॉज करने का, फिर से देखने का, अगर नहीं समझ में आ रहा है तो कमेंट करने का, दैट्स इट। आप कमेंट करोगे तो मुझे समझ में आ जाएगा कि आपको मोर, मोर एक्सप्लेनेशन की जरूरत है। Is that clear to you? Clear है, आगे बढ़ेंगे। देखो नेक्स्ट पार्ट क्या है, आपको ओवरव्यू में दे दूँगा इस चैप्टर में क्या क्या है, because this is what our first lecture, introductory lecture. तो यहाँ पे मैंने एनालॉजी को एकदम क्लियर किया, अच्छी तरह से क्लियर किया। अब नेक्स्ट देखो क्या मैं बोल रहा हूं, ये मोमेंट ऑफ इनर्शिया है ना, मोमेंट ऑफ इनर्शिया ये बहुत बड़ा टॉपिक है, इसके ऊपर मिनिमम एक घंटे का लेक्चर हो सकता है, मिनिमम है एक घंटे का, बट इसको हमें थोड़ा सा हल्के फुल्के मैनर में समझना है। मोमेंट ऑफ इनर्शिया का फॉर्मूला है I is equal to summation of M I R I का square, where I varies from 1 to N. अभी ये फॉर्मूला देख के कुछ समझ में नहीं आ रहा है, पक्का मुझे पता है कि आपको कुछ नहीं समझा है, बट मैं, मुझे 5 मिनट तो दो, मैं एक्सप्लेन कर देता हूं। देखो ये एक रिजिड बॉडी है, ओके नो, ये एक्सिस ऑफ रोटेशन है, मतलब इस एक्सिस के अलोंग पूरा रिजिड बॉडी रोटेट करेगा। अब ये रिजिड बॉडी है ना, तो इसको हम एज्यूम करते हैं कि ये डिस्क्रीट पार्टिकल्स है, that is what M one, M two, M three, M four, dot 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 M N. तो इसीलिए I varies from 1 to N हमने बोला है। और ये जो परपेंडिकुलर डिस्टेंस है that is what R one, R two, similar fashion this is what R N. तो एम और आर डिफाइंड हो चुका है क्या? तो यहाँ पे हमें क्या करना है, जो छोटू छोटू पार्टिकल है वो एक्सिस ऑफ रोटेशन से कहाँ पे डिस्ट्रीब्यूट हुए, कहाँ पे लोकेट है, उसके ऊपर बेसिकली I का वैल्यू डिपेंड करेगा। मतलब आई का वैल्यू देखो, हाँ फॉर्मूला से हमें ऐसा लगेगा कि directly proportional to mass and inversely inversely नहीं, directly proportional to square of the distance between particle and axis of rotation. तो यहाँ पे प्यार से देखो, ये दो रिजल्ट को हम ना एक सिंपल सेंटेंस में बोल सकते हैं कि moment of inertia I is depends on distribution of mass. मतलब क्या है डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ मास क्या है? देखो एक्सिस ऑफ रोटेशन के बहुत नजदीक होगा डिस्ट्रीब्यूशन तो आई का वैल्यू छोटा हो, क्यों? Because are की वैल्यू छोटी होगी। बहुत सिंपल लॉजिक। और distribution of mass away from axis of rotation होगा तो हम क्या बोलेंगे, मोमेंट ऑफ इनर्शिया बहुत बड़ा होगा। Is that clear to you? तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया को मैंने जस्ट इंट्रोड्यूस किया हुआ है, इसके बाद वाला लेक्चर ना पूरा मोमेंट ऑफ इनर्शिया का होगा एंड हम बहुत ही इंटरेस्टिंग बातें करेंगे। कौन सी बातें मैं बताता हूं, देखो एक तो टैगलाइन मोमेंट ऑफ इनर्शिया की, जिससे हमें पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर होगा, और बाद में तीन एप्लीकेशन हमें देखने हैं। कौन से? देखो छोटे बच्चे का साइकिल, उसका व्हील कितना छोटा साइज होता है और उसके डैड के साइकिल का व्हील कितना होता है, बड़ा होता है, तो ऐसा क्यों होता है? और सेकंड, छोटे बच्चे के साइकिल पे ब्रेक क्यों नहीं होता एंड उसके डैड के साइकिल पे ब्रेक क्यों होता है? तो ये एक केस स्टडी हम करेंगे मोमेंट ऑफ इनर्शिया के पॉइंट ऑफ व्यू से। सेकंड, गन्ने का जूस पता है, वो मशीन देखा है, तो वहाँ पे रोटर होते हैं एंड रोटर के बाजू में एक बहुत ही बड़ा व्हील होता है जिसको ना बहुत हेवी मेटल होता है उसके सरकमफरेंस पे, आउटर एज पे। यहाँ पे मेटल नहीं होता, मतलब डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ मास क्या है, अवे, तो वो क्यों लगाया हुआ है, वो एक केस स्टडी करेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट केस स्टडी है। एंड तीसरा देखो, मराठी में उसको बोलते हैं जाता, हैंड ग्राइंडर, बहुत पुराना था, आजकल कोई यूज करता है कि नहीं मुझे पता नहीं, बट नॉर्मली अपनी ग्रैनी यूज कर सकती है। तो वो देखो, वो बहुत बड़े साइज का होता है, तो वो छोटे साइज का होता तो क्या होता था, प्रॉब्लमेटिक होता या और आसान हो जाता था ग्रैनी को? Is that clear to you? तो वो तीसरा केस स्टडी हमें करना है। ये तीन केस स्टडी हम देखेंगे मोमेंट ऑफ इनर्शिया के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो होपफुली आपको ये वीडियो लेक्चर बहुत पसंद आया होगा, क्योंकि यहाँ पे हमने बेसिक एनालॉजी की बात की जो बेस बनेगा अपने पूरे Rotational Motion इस चैप्टर का। Thank you for watching this video.